नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आइए आज की इस video में हम लोग देख लेते हैं कक्षा दसवीं के विज्ञान का पहला अध्याय। और पहला अध्याय क्या दे रखा है? पहला अध्याय क्या दे रखा है? rasayanik abhikriya एवं समीकरण। ये जो अध्याय है ना, एकदम जबरदस्त तरीका से आप लोग को समझ में भी आ जाएगा और समझ में जब आ जाएगा तो ये पूरा अध्याय आप लोग के दिमाग में छप भी जाएगा, इधर उधर जाएगा ही नहीं। बस आप लोग को करना क्या है, इस video को पूरा वॉच करना है। पूरा अगर शुरू से लेकर अंत तक ये इस video को देख लीजिएगा तो आपका ये अध्याय जो है आपके दिमाग में सेट हो जाएगा, इधर उधर नहीं जाएगा, ठीक है। और हाँ, एक और बात बताता हूं, ये जो है आप लोग का one shot video है, एक ही video में आप लोग का पूरा अध्याय जो है खत्म भी हो जाएगा। तो भाई चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या समझ लेते हैं, रासायनिक अभिक्रिया कहते किसको है, रासायनिक अभिक्रिया कहते किसको है। उसके बाद हम लोग समझेंगे rasayanik samikaran। Okay, तो सबसे पहले हम लोग क्या समझते हैं, रासायनिक अभिक्रिया किसको कहते हैं, रासायनिक अभिक्रिया किसको कहते हैं। एकदम जबरदस्त तरीका से समझना है। रासायनिक अभिक्रिया वे पदार्थ है जिनमें दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर नए गुणधर्म वाले नए पदार्थ का निर्माण करता है, उसे ही रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? रासायनिक अभिक्रिया किसको कहेंगे? जिनमें दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर नए गुणधर्म गुणधर्म वाले पदार्थ का निर्माण करता है, उसे ही रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। कहेंगे सर नहीं समझ में आया। अरे भाई चावल, ठीक है, आप लोग खीर खाए हो ना, तो चावल में चा सॉरी यहाँ पे नहीं, चलो एक बार यहां से आप लोग ध्यान देना। चावल जो है, चावल और, और दूध, ठीक है, चावल और जब दूध मिला देते हैं, उसको गर्म करते हैं, गर्म करने के बाद चावल और दूध मिला के जब गर्म करेंगे तो क्या बन जाता है? खीर बन जाता है। क्या बन जाता है? खीर बन जाता है। तो यहाँ पे क्या था भाई, यहाँ पे क्या था? चावल था, दूध था, दोनों को मिला के हमने चूल्हे पे गर्म किया तो क्या बन गया? खीर बन गया। ये क्या बन गया? खीर बन गया। प्लस चीनी भी तो चाहिए सर, चलो यहाँ पे चीनी नहीं दिए, कोई दिक्कत जी नहीं ना। चावल और दूध मिला के क्या बना दिए हम लोग? खीर बना दिए। तो यहाँ पे कितना था? दो या दो से अधिक पदार्थ, दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक नए गुणधर्म वाले पदार्थ का निर्माण करता है, उसे ही हम लोग क्या कहेंगे? rasayanik samikaran कहेंगे। तो नया यहाँ पे मिल गया। अब ये चीन खीर में जो है चीनी मिला दीजिए, कोई दिक्कत होगा? नहीं होगा, खीर में चीनी मिला सकते हैं ना। तो यहाँ पे देखिए ये जो है क्या बोलेंगे, जब दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर नए गुणधर्म वाले पदार्थ का निर्माण करता है, उसी को क्या बोलेंगे हम लोग? रासायनिक अभिक्रिया बोलेंगे। इससे सस्ता उदाहरण कोई भी नहीं है, ठीक है। चलो भाई ये चीज समझ गए। अब उदाहरण के लिए यहां पर आ जाओ, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन क्या है? गैस है। हाइड्रोजन क्या है? गैस है, ठीक है। और ऑक्सीजन भी क्या है? गैस है। जब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिलाते हैं तो क्या बन जाता है? जल बन जाता है, एच ओ बन जाता है। ये चीज समझ में आया? कोई दिक्कत हुआ जी? अगर आप लोग से कोई भी पूछे रासायनिक अभिक्रिया किसको कहते हैं, रासायनिक अभिक्रिया किसको कहते हैं, जब दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक नए गुणधर्म वाले पदार्थ का निर्माण करता है उसे ही रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। जैसे कि मैंने चावल दूध की कहानी सुनाई आपको, यहां पे आप लोग समझ लो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जब मिलता है, जब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अभिक्रिया करवाएंगे तो क्या हो जाएगा, H two O हो जाएगा। क्या हो जाएगा, H two O, जल का निर्माण करेगा। किस चीज का निर्माण करेगा, जल का निर्माण करेगा। अब यहां पे देखो मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम क्या है, सॉलिड। एस से क्या होता है, सॉलिड, सॉलिड मीन्स ठोस, इसकी अवस्था को बताता है, ठीक है, ठोस। और ऑक्सीजन क्या है, गैस है। ऑक्सीजन क्या है, गैस है, जो हम लोग सांस लेते हैं, हम लोग जो सांस लेते हैं क्या लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं। तो यहां पे है मैग्नीशियम जो सॉलिड अवस्था में होता है, और ये क्या है, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन क्या है, ऑक्सीजन गैस है। तो मैग्नीशियम और ऑक्सीजन जब मिला तो क्या बन गया, MgO, magnesium oxide बन गया। और ये क्या बन गया, सॉलिड में बन गया, मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया। तो आपको याद हुआ कि नहीं हुआ, रासायनिक अभिक्रिया किसको कहेंगे, जब दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक नए गुणधर्म वाले पदार्थ का निर्माण करता है उसी को क्या कहते हैं, रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। उदाहरण के लिए बेटा ये चिपका देना आप लोग को। अब नोट, रासायनिक अभिक्रिया को जो है भौतिक विधियों से पलटा नहीं जा सकता है। अगर हम लोग चाहें कि अब यहाँ पे जल बना लिए, इसको फिर से अगर भौतिक क्रिया के द्वारा, भौतिक क्रिया हो गया वाष्पीकरण, ऊर्ध्वपातन, ऊर्ध्व ऊर्ध्वपातन और उपकेंद्रीकरण, इस अवस्था, ये जो भौतिक अवस्था है, इसके इस इसको लेके हम चाहेंगे कि भौतिक विधि द्वारा जो इसको पलट के फिर से वही चीज बनाएंगे, नहीं बनेगा, ठीक है। याद रखना, रासायनिक अभिक्रिया को भौतिक विधियों से पलटा नहीं जा सकता है, फिर से उसे नहीं बनाया जा सकता है। ओके, कोई दिक्कत हुआ यहां तक समझने में? प्लीज कमेंट कर देना, किसी को कोई दिक्कत हो तो। आगे आते हैं हम लोग, आगे हम लोग समझते हैं रासायनिक अभिक्रिया के उदाहरण क्या क्या है। पूछ देता है भाई उदाहरण क्या क्या है। भोजन जो बनाते हैं ना आप लोग, भोजन जो बनाते हैं वो भी क्या है, रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण है। हम लोग श्वास लेते हैं ना, सांस लेते हैं ना जी, अंदर सांस लेते हैं ना, ऑक्सीजन लेते हैं, छोड़ते क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। ऑक्सीजन लेते हैं, छोड़ते क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड। ये भी क्या है, रासायनिक अभिक्रिया। दूध जमाते हैं ना, दूध दूध जमाते हैं, दूध से दही बनता है ना, तो वो भी क्या है, रासायनिक अभिक्रिया है। मैग्नीशियम रिबन को वायु में जलाने पे मैग्नीशियम ऑक्साइड का बनना, ये भी क्या है, ये भी क्या है, रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण है। बेटा अगर पूछ दे कि रासायनिक अभिक्रिया का उदाहरण बताओ तो भोजन का पकना, शोषण, दूध से दही बनना, मैग्नीशियम रिबन को जब वायु में जलाने पर जलाया जाता है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। ओके, इतना ही। अब और आप लोग से पूछ दे कि और रासायनिक अभिक्रिया के दौरान होने वाली परिवर्तन को बताएं। जब रासायनिक अभिक्रिया होता है ना तो उसमें परिवर्तन भी होता है। क्या होता है, अवस्था बदल जाता है, अवस्था जो है अवस्था में परिवर्तन हो जाता है, ठीक है। मैंने इससे पहले आप लोग को उदाहरण दिया था ना, उदाहरण दिया था, यहां पे देख लो, मैग्नीशियम जो था क्या था, सॉलिड था, और ऑक्सीजन क्या था, गैस था। जब दोनों मिला तो क्या हो गया, मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया। मैग्नीशियम ऑक्साइड क्या है, सॉलिड है, ठीक है। तो अवस्था में क्या होता है, परिवर्तन होता है। क्या होता है, अवस्था में परिवर्तन, रंग भी बदल जाता है। क्या होता है, रंग भी बदल जाता है, उसका कलर भी जो है क्या होता है, चेंज हो जाता है। तापमान में भी क्या हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है। कहीं कहीं देखिएगा गैस का भी उत्सर्जन होता है, गैस भी निकलता है। उत्सर्जन का मतलब क्या होता है, गैस का निकलना। क्या होता है, गैस का निकलना। ओके, इतना ही आप लोग को ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। रासायनिक अभिक्रिया के दौरान होने वाली परिवर्तन, अवस्था में परिवर्तन, रंग में परिवर्तन, तापमान में परिवर्तन, गैस का उत्सर्जन। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब यहाँ पे हम लोग समझेंगे कि भाई रासायनिक अभिक्रिया जो होता है, रासायनिक अभिक्रिया का जो फंडामेंट है वो समझ लेते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अभिकारक किसको कहते हैं, तो बेटा ध्यान से समझना, ये जो रासायनिक अभिक्रिया में जो भाग लेते हैं, रासायनिक अभिक्रिया में जो भाग लेते हैं वो क्या कहलाता है, अभिकारक कहलाता है। बेटा ये क्या हो गया, अभिकारक हो गया। ये क्या हो गया, अभिकारक हो गया। जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले रहा है, रासायनिक अभिक्रिया में कौन भाग ले रहा है, मैग्नीशियम और ऑक्सीजन ले रहा है, तो ये क्या हो गया, अभिकारक हो गया। और ये दोनों के अभिक्रिया के बाद, ये दोनों के अभिक्रिया के बाद मैग्नीशियम ऑक्साइड जो बना, ये क्या, ये क्या उत्पाद हो गया। ये क्या हो गया, उत्पाद हो गया, ठीक है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं प्रोडक्ट। क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट, ठीक है। अभिकारक, और ये क्या हो गया, उत्पाद हो गया। मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन क्या बना, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो अभिकारक किसको कहेंगे बेटा, याद हुआ, अभिकारक वैसे पदार्थ को कहते हैं जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है। कोई दिक्कत जी। उत्पाद किसको कहेंगे, उत्पाद वैसा पदार्थ को कहते हैं, उत्पाद वैसा पदार्थ को कहते हैं जिसका निर्माण अभिकारकों से मिलकर होता है, ठीक है। अभिकारक से जो मिलकर अभिक्रिया के बाद जो बनता है वो क्या होता है, उत्पाद कहलाता है। अभिक्रिया होने के बाद जो बनता है वो क्या कहलाता है, उत्पाद कहलाता है। जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है वो क्या हो गया, अभिकारक हो गया। टेंशन खत्म, कोई दिक्कत जी नहीं ना। आइए आगे बेटा, rasayanik samikaran किसको कहते हैं, ठीक है। रासायनिक रासायनिक अभिक्रिया को rasayanik samikaran द्वारा जो है निरूपित किया जाता है। रासायनिक रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया को rasayanik samikaran, ये जो ये जो स्ट्रक्चर देख रहे ये rasayanik samikaran हुआ, ठीक है। रासायनिक अभिक्रिया को rasayanik samikaran द्वारा निरूपित किया जाता है और rasayanik samikaran के अभिकारक और उत्पाद में पदार्थ के प्रतीक, पदार्थ का जो प्रतीक होता है, जैसे मैग्नीशियम को Mg संकेत लिख दिए और ऑक्सीजन लिख दिए और O लिख दिए तो ऑक्सीजन हो गया। तो प्रतीकों का या सूत्रों का इस्तेमाल किया जाता है और प्रतीकों के साथ उसके भौतिक अवस्था, मतलब मैग्नीशियम के जो भौतिक अवस्था है ये सॉलिड है या गैस है, ये भी चीज लिखते हैं। जैसे मैग्नीशियम सॉलिड है, ऑक्सीजन गैस है और ये MgO मैग्नीशियम ऑक्साइड क्या होता है? सॉलिड होता है। इसकी अवस्था को भी लिखा जाता है, भौतिक अवस्था को भी दर्शाया जाता है, उसे ही rasayanik samikaran कहते हैं। फिर से याद रखना है, रासायनिक अभिक्रिया को rasayanik samikaran द्वारा निरूपित निरूपित किया जाता है। rasayanik samikaran के अभिकारक और उत्पाद में पदार्थों के प्रतीक का इस्तेमाल किया जाता है, प्रतीकों के साथ उसके भौतिक अवस्था को भी दर्शाया जाता है, उसे ही क्या कहते हैं? rasayanik samikaran कहते हैं। ठीक है, तब यहाँ पे देखिए मैग्नीशियम रिबन को वायु में रखते हैं, ठीक है, वायु में जब हम लोग दहन करते हैं, मतलब ऑक्सीजन में जब हम लोग दहन करते हैं तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। तो यहाँ पे है मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन, तो मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन मतलब मैग्नीशियम और ऑक्सीजन से जब अभिक्रिया करता है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाता है। या सीधी बात किया जाए तो मैग्नीशियम रिबन को जब वायु में जलाएंगे ना, आग लगाएंगे तो क्या बन जाएगा? मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाएगा। ओके, अब यहाँ पे एक चीज और भी समझ लीजिए, आग जब भी लगेगा ऑक्सीजन के दरमियान लगेगा, बिना ऑक्सीजन के आग नहीं लगेगा। जादूगर को देखे हैं बेटा, जादूगर क्या करता है, गोला में आग लगाता है, गोला में आग लगाया, माचिस बारा और मुंह में ले लेता है, और मुंह में लेने के बाद आप ऑक्सीजन मत लीजिए ना, छोड़िए, मुंह में इसे बंद कर लीजिए, पूरा मुंह बंद कर लीजिएगा तो वो बंद हो जाता है, वो आग जो है बंद हो जाता है। अगर थोड़ा सा भी मुंह गया, मुंह में गया ऑक्सीजन, तो समझो वो जल गया। कभी-कभी बच्चा में देखते होंगे ये माचिस को ऐसे के जला के, ऐसे करके माचिस जलाता है और मुंह में फट से ले लेता है, हम नहीं लेंगे यहाँ पे, कहीं गड़बड़ से घुस गया तो ऑक्सीजन तो फिर जल जाएगा। ठीक है, इस तरह से करता है, आप लोग नहीं करना ये एक्सपेरिमेंट। ठीक है, तो जहां ऑक्सीजन होगा वहीं पे आग लगेगा। ठीक है, तो मैग्नीशियम रिबन को जब वायु में आप आग लगाओगे तो क्या बन जाएगा? मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाता है। ओके, I hope ये क्लियर हो गया होगा। आइए अब अब, अब जो है हम लोग निम्न rasayanik samikaran को संतुलित कीजिए। यहाँ पे कुछ समीकरण दे रखा है, इसको हम लोग क्या करेंगे, संतुलित करेंगे। और संतुलित करना बहुत आसान है, इतना आसान कि पूछिए मत। ठीक है, यहाँ पे जो भी दे रखा है उस सभी को हम लोग क्या करेंगे, संतुलित करेंगे। और रासायनिक संतुलित से एक सवाल आप लोग को पूछा जाता है हमेशा, या कभी दो देता है कभी तीन देता है, इसलिए यहाँ पे समझ लीजिए, एकदम जबरदस्त तरीका से समझाते हैं। आइए, तो सबसे पहले जो रासायनिक अभिक्रिया में जो भाग लेते हैं उसको क्या कहते हैं, अभिकारक कहते हैं। जो बनता है उसको क्या कहते हैं, अभिकारक के बाद जो बनता है उसको क्या कहते हैं, उत्पाद कहते हैं। ये सब चीज याद है ना। चलो, रासायनिक अभिक्रिया किसको कहते हैं, दो जब दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक नए गुणधर्म वाले पदार्थ को बनाता है या बनता है, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। देखो एक एक चीज को रिवीजन करते जाओ, आराम से क्लियर हो जाएगा पूरा का पूरा टॉपिक। और एक एक करके हम लोग लेते हैं, इसका ध्यान से समझना। यहाँ पे एक लाइन खींच देते हैं आप लोग को समझाने के लिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये जो प्लस लगा हुआ ना, इससे पहले वाला घर वाला को देखो, ठीक है। इधर क्या है, हाइड्रोजन है, ठीक है। मैं पहले यहाँ पे ये कर लेता हूँ, आ जाओ, सबसे पहले यहाँ पे एक लाइन खींचे थे ना, चलो आराम से, आप लोग को लाइन खींचने की जरूरत नहीं, आप लोग को समझा रहा हूँ। देखो ये जो है प्लस इधर वाले को एक घर मान लेते हैं, ये घर में, इस घर में घुसते हैं तो यहाँ पे देखते हैं हम लोग क्या है, हाइड्रोजन की संख्या देखो कुछ है नहीं है, तो सर कुछ नहीं है तो एक है, ठीक है। और नाइट्रोजन की संख्या क्या है, कुछ नहीं है सर, एक है, चलो कोई दिक्कत नहीं, एक लिखो। और ऑक्सीजन देखिए कितना है, ऑक्सीजन कितना है तो सर तीन है, तो ये एक घर हो गया, ये पहला घर वाला हो गया। अब दूसरे घर में घुसते हैं, अब यहाँ पे हर चीज को समझना है। सी ए कैल्शियम, ठीक है, ये कितना है, एक है, कुछ नहीं है। अब देखो ये जो है ना इस तरह से जो लगा है होल्ट वाई, तो इस, इस ये जो है इस तरह से लगा रहे तो समझना कि ऑक्सीजन भी दो है और हाइड्रोजन भी दो है, ठीक है। यहाँ पे तो यहाँ पे देखेंगे ऑक्सीजन की संख्या कितनी है, दो है, और हाइड्रोजन की संख्या कितनी है, दो है। ये चीज समझ में आ गया आप लोग को, कोई दिक्कत नहीं। आइए इधर हम लोग घुसते हैं। कैल्शियम कितना बेटा, कैल्शियम कितना, एक। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे गड़बड़ा जाएंगे बच्चे, गड़बड़ाना गड़बड़ाना नहीं है आप लोग को। यहाँ पे ये जो है, यहाँ पे ऑक्सीजन तीन है लेकिन नाइट्रोजन दो है, क्योंकि हॉल्ट वाई के अंदर क्या है, एन ओ है, लेकिन यहाँ पे ऑक्सीजन के लिए स्पेशल तीन रखा गया है, ठीक है। लेकिन नाइट्रोजन यहाँ पे क्या है, एक है, तो एन बराबर क्या देंगे, यहाँ पे कितना है, दो है ना, दो। और ऑक्सीजन कितना हो जाएगा, तीन दूना छह, ऑक्सीजन क्या हो गया, छह। ये अलग घर वाला, कोई दिक्कत जी नहीं ना। अब देखो यहाँ पे आ जाओ, हाइड्रोजन की संख्या बताओ दो, और ऑक्सीजन की संख्या बताओ, ऑक्सीजन तो एक ही है सर। चलिए इस तरह से आप लोग लिख लीजिए, समझना है और कुछ नहीं है, ठीक है। अब देखो हाइड्रोजन की संख्या यहाँ पे एक है, ठीक है, लेकिन हाइड्रोजन की संख्या यहाँ पे दो है। तो सबसे पहला काम क्या करना है, इसको दो से गुना कर देना, और गुना करेंगे तो सब गुना होगा, ठीक है, गुना करेंगे तो सब गुना होगा, ये चीज ध्यान देना। यहाँ पे देखें हाइड्रोजन एक है लेकिन यहाँ पे हाइड्रोजन की संख्या दो है, तो इसका मतलब यहाँ पे एक है तो इसको दो बनाना है, क्या करना है, दो बनाना है। तो गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन की संख्या, हाइड्रोजन की संख्या दो हो जाएगा, नाइट्रोजन की संख्या दो हो जाएगा, और ऑक्सीजन की संख्या देखो दो से गुना करेंगे तीन है पहले से, तो दो तीन दूना छः हो जाएगा, क्या हो गया, छः हो गया। चलो अब देखो हाइड्रोजन की संख्या दो, हाइड्रोजन की संख्या दो, नाइट्रोजन की संख्या एक, अच्छा नाइट्रोजन की संख्या दो तो नाइट्रोजन की भी संख्या वहां दो, और ऑक्सीजन की संख्या छः तो ऑक्सीजन की संख्या यहाँ पे तो छः है, लेकिन यहाँ पे देखो कैल्शियम की संख्या एक, ये भी मिल रहा है कैल्शियम की संख्या एक, ऑक्सीजन की संख्या यहाँ दो है, यहाँ पे एक है, तो ये तो गड़बड़ वाली बात है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन की संख्या, ठीक है, बराबर करना है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे जोड़ के भी बताएंगे, कोई दिक्कत नहीं। पहले ये देख लो ऑक्सीजन की संख्या दो, यहाँ पे ऑक्सीजन की संख्या एक, तो देखो दो दूना चार, क्या हो जाएगा यहाँ पे चार, ठीक है। यहाँ पे हाइड्रोजन भी चार हो गया और ऑक्सीजन भी क्या हो गया यहाँ पे दो, क्योंकि जब भी गुना होगा तो पूरे घर में होगा, पूरे घर का माहौल चेंज कर देगा, ठीक है। तो हाइड्रोजन की संख्या दो और ऑक्सीजन की संख्या एक था तो दो से गुना किए तो चार हो गया, और ऑक्सीजन की संख्या एक था तो दो से गुना किए तो दो हो गया। ये तो कंप्लीट हो गया। लेकिन अब मिलाइए, अब मिलाइए, देखिए सब मिलता है कि नहीं मिलता है। हाइड्रोजन की संख्या दो बेटा, हाइड्रोजन की संख्या चार, तो इधर भी हाइड्रोजन है ना, हाइड्रोजन यहाँ पे भी है। अब यहाँ पे ध्यान देना, थोड़ा सा फोकस कर देते हैं आप लोग को। यहाँ पे हाइड्रोजन है और यहाँ पे हाइड्रोजन है, तो हाइड्रोजन की संख्या यहाँ दो, हाइड्रोजन की संख्या यहाँ दो, दो दो चार हो गया, तो इधर कितना चार, कोई दिक्कत नहीं, मिल रहा है। नाइट्रोजन की संख्या दो, तो इधर भी देखो नाइट्रोजन की संख्या दो, ये भी मिल रहा है। और ऑक्सीजन की संख्या छः, यहाँ पे ऑक्सीजन की संख्या छः, तो यहाँ भी ऑक्सीजन की संख्या छः, कैल्शियम की संख्या एक, कैल्शियम की संख्या एक, ऑक्सीजन की संख्या दो तो ऑक्सीजन की संख्या दो, हाइड्रोजन की संख्या दो, अच्छा हाइड्रोजन तो ये दोनों मिला के बता ही दिए चार, इधर दो इधर दो। तो अब देखो कहाँ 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 हमने गुना किया, सेम मिल गया ना, सेम मिल गया, हो गया, rasayanik samikaran संतुलित हो गया। कहाँ कहाँ हमने गुना किया, एक जगह यहाँ पे गुना किया तो यहाँ पे दो लिख देंगे, और यहाँ पे यहाँ पे एक बार गुना किए हैं, यहाँ पे दो लिख देंगे। अभी भी अगर नहीं समझ में आया ना तो आगे फिर बताते हैं, चार है, चारों बताएंगे, टेंशन नहीं लेंगे। फिर से अपन लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक लाइन खींचेंगे, सिंगल वे में एक लाइन खींच देंगे, ठीक है। फिर से आप लोग मेरे हाथ अनुसार चलते रहिए, देखिए कैसे नहीं होता है जी, आराम से होगा। आ जाओ यहाँ पे देखो, यहाँ पे घर बना लेते हैं, एन ए, ठीक है, एन ए हो गया एक, और ऑक्सीजन की संख्या एक, हाइड्रोजन की संख्या एक, ये अलग घर में प्लस से इधर। अब इधर आ जाओ, हाइड्रोजन की संख्या दो और सल्फर, ठीक है, एस सल्फर की संख्या एक, क्योंकि ऑक्सीजन सिर्फ चार है वहां पे, ये ध्यान देना, ऑक्सीजन सिर्फ चार है, ठीक है, ऑक्सीजन सिर्फ चार है। अब इधर देखो, इधर लिख लो फटाफट, जितना फटाफट हम लिख लेंगे उतने जल्दी बना लेंगे, ठीक है। और एस का संख्या एक और ऑक्सीजन की संख्या चार, ठीक है, ये अलग घर वाले, घर वाला, ठीक है। हाइड्रोजन की संख्या दो और ऑक्सीजन की संख्या एक। चलिए इस तरह लिख लेना है आप लोग को भी, कोई दिक्कत की बात नहीं बेटा। आ जाइए यहाँ पे नाइट्रो, <clears throat> चलो सोडियम ना, हाँ सोडियम, सोडियम की संख्या जो एन ए, सोडियम, सोडियम की संख्या यहाँ पे दो है, यहाँ पे एक है। सबसे पहला काम करना है, इसमें दो से गुना करें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दो, और ऑक्सीजन की संख्या दो और हाइड्रोजन की संख्या दो, ठीक है। चलो फिर से मिलाओ, सोडियम की संख्या दो, ऑक्सीजन की संख्या एक, ऑक्सीजन की संख्या यहाँ पे चार है, यहाँ पे चार है, यहाँ पे दो है, तो कैसे होगा? यहाँ पे भी चार है, तो इसको रहने दीजिए, आगे देख लेंगे। हाइड्रोजन की संख्या यहाँ पे दो, यहाँ पे भी हाइड्रोजन की संख्या दो है भाई, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ होगा। और यहाँ पे देखिए सल्फर का संख्या एक तो एक, ऑक्सीजन का संख्या चार, तो यहाँ सिर्फ यहीं पे हो रहा है क्या, मिल तो नहीं रहा। देखो यहाँ पे सोडियम देखो दो तो दो, ऑक्सीजन दो और यहाँ पे चार, चार दो छः हो गया ना, यहाँ पे दो और यहाँ पे चार, चार दो छः, तो यहाँ पे देखो चार और यहाँ पे एक ही गो है, यहाँ पे एक ही गो है, तो यहाँ पे चार एक पाँच गुना है, तो दो से गुना कीजिए, यहाँ पे क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा और ऑक्सीजन की संख्या दो हो जाएगा, ठीक है, दो से गुना किया। अब मिलाइए, अब हंड्रेड परसेंट मिलेगा। सो, सोडियम की संख्या दो, सोडियम की संख्या दो, ऑक्सीजन का संख्या दो, चार दो चार छः, चार दो छः, पूरा हुआ। हाइड्रोजन की संख्या एक, यहाँ पे भी हाइड्रोजन, हाइड्रोजन की संख्या दो ना, हाँ हाइड्रोजन की संख्या दो और दो यहाँ पे है, दो दो चार हो गया, यहाँ पे हाइड्रोजन की संख्या चार। चलिए एस एक एस एक, ऑक्सीजन तो पूरा कर दिए, ऑक्सीजन की संख्या जो है यहाँ पे चार और दो छः, तो यहाँ पे देखिए चार चार दो छः पूरा हो गया। तो कहाँ कहाँ हमने गुना किया ध्यान देना, यहाँ गुना किए और एक बार यहाँ गुना किए दो से, बस हो गया, कहीं कोई दिक्कत हुआ नहीं ना। अभी भी समझ में नहीं आया, दो और है बाकी, दो और बाकी है, उसमें हंड्रेड परसेंट समझ लेना। आ जाओ भाई, ठीक है। सबसे पहला काम अपन लोग क्या करते हैं, एक लाइन खींचते हैं सर, इस तरह से लाइन खींच दिए, एन ए एन ए, ठीक है, सोडियम क्लोराइड सी एल, ये, ये भी एक, ये भी एक, चलो भाई एक घर बना दिए। ए जी, ए जी हो गया, ए जी हो गया भाई, चलो एन ए जी एक, एन कितना एक ही, और ऑक्सीजन की संख्या तीन, चलो भाई ऑक्सीजन की संख्या तीन। अब यहाँ आप देखो ए जी कितना है, एक है, और सी एल क्लोरीन की संख्या कितना है, एक है। चलो भाई सोडियम की संख्या देखो कितना है, एक है, नाइट्रोजन की संख्या कितना है, एक है, और ऑक्सीजन की संख्या कितना है, तीन है। ठीक है, जिस तरह से मैंने पहले भी बताया लिखने के लिए, उसी प्रकार से मैंने यहाँ पे लिखा। अब देखो यहाँ पे सोडियम एक, सोडियम एक, क्लोरीन एक, क्लोरीन एक, चलो भाई यहाँ पे तो मिल रहा है ए जी वन तो ए जी वन, सोडियम, अच्छा नाइट्रोजन एक, नाइट्रोजन एक, ऑक्सीजन तीन, ऑक्सीजन तीन, सब सब तो सेम ही मिल रहा है। मतलब ये पहले से समीकरण संतुलित है क्या? हो सकता है मेरे से मिस्टेक हो गया होगा कहीं, एक बार और चेक कर लो। सोडियम देखो एन ए एक, एन ए एक, क्लोरीन देखो सी एल, क्लोरीन सी एल यहाँ पे, और कहीं सी एल है जी? नहीं ना है। चलो ए जी वन तो वन, ए जी और कहीं नहीं ना है, इसमें भी नहीं है। यहाँ पे एन एक तो एक, ऑक्सीजन तीन, ऑक्सीजन तीन, सेम सेम तो मिल रहा है।
कहीं कोई दिक्कत ही नहीं, इसमें पूरा का पूरा मिल रहा है। सोडियम एक, क्लोरीन एक, सोडियम, चलो ये मेरे से लगता है मिस्टेक तो नहीं कर दिया मैंने। सोडियम इधर नहीं ना है, सोडियम नहीं है, चलो ये पूरा हुआ। क्लोरीन सी एल, सी एल इधर नहीं है, सी एल एक, इधर भी एक, ए जी एक, ए जी भी एक है, और ए जी नहीं है, एन, एन एक, एन, एन और कहीं नहीं ना, एक है, ऑक्सीजन तीन, ऑक्सीजन तीन। चलो ये संतुलित ही है, ठीक है, चलो ये संतुलित ही था। अगले देख लेते हैं, अगला देख लेते हैं। हमको लग रहा था कहीं मेरे से मिस्टेक हो गया होगा, इसलिए एक बार चेक कर लिए, ठीक है। आप लोग भी कोशिश करें चेक कर लेने का। एक सी एल कितना, दो, चलो अरे भाई इसको फिर से करें, आप लोग को सही से दिखता नहीं होगा इसलिए। चलो यहाँ आप देख लो भाई, बी ए एक, सी एल दो, और एक घर बनाए, एक घर बनाए, हाइड्रोजन की संख्या दो, एस वन ओ चार, मतलब ऑक्सीजन चार, ठीक है, बी ए, बी ए एक, एस एक, ऑक्सीजन चार, ठीक है। देखो कितना स्पीड में आप लोग बना सकते हैं, एच एक, सी एल एक, ठीक है, आराम से आ जाओ, आराम से। अब हम लोग यहाँ पर कर लेते हैं, बी ए एक, बी ए एक, सी एल दो, सी एल यहाँ पे एक, यहाँ पे एक है ना, तो यहाँ पे दो से गुना कर दो, फटाक से दो से गुना करो। यहाँ पे दो से गुना किए, हाइड्रोजन की संख्या कितना हो गया दो, और क्लोरीन की संख्या कितना हो गया दो। चलो कोई दिक्कत नहीं, चलो आगे एक तो खत्म कर दिए। अब देखो यहाँ पे हाइड्रोजन की संख्या दो, हाइड्रोजन की संख्या दो, S one, S one, oxygen चार, ऑक्सीजन चार। अरे भाई ये तो कमाल हो गया। बी ए, बी ए देखो बेरिलियम एक, सी एल दो, सी एल दो कर दिए गुना करके, हाइड्रोजन दो, हाइड्रोजन दो, एस वन तो एस वन है, ठीक है, और ऑक्सीजन चार, ऑक्सीजन चार, तो यहाँ पे दो से गुना किए हैं सिर्फ, पूरा हो गया। तो यहाँ पे, यहाँ पे दो लगा देंगे। कोई दिक्कत हुआ यहाँ तक समझने में? आराम से, आप लोग को कहीं कोई दिक्कत हुआ होगा तो इससे पहले भी मैंने वीडियो बना रखा है इस पे, तो आप लोग एक बार सर्च कर लीजिए rasayanik samikaran संतुलित कैसे करें, बाय Aryan sir मिल जाएगा। ओके आइए, तो यो वो चीज समझ गए होंगे rasayanik samikaran को संतुलित कैसे करना है, नहीं करना है, हंड्रेड परसेंट किसी को कोई दिक्कत नहीं ना। आइए आगे हम आपको समझाते हैं rasayanik samikaran को संतुलित करना क्यों आवश्यक है। rasayanik samikaran जो हम लोग संतुलित किए भैया वो क्यों आवश्यक है, तो समझिएगा। रासायनिक अभिक्रिया के पहले अभिकारक एवं उसके बाद उत्पाद, प्रत्येक पदार्थों की जो परमाणु संख्या होना चाहिए वो क्या होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। रासायनिक अभिक्रिया के पहले एवं उसके बाद प्रत्येक पदार्थों की संख्या, परमाणु की जो संख्या होनी चाहिए बराबर होनी चाहिए। इसलिए हम लोग rasayanik samikaran को क्या करते हैं, संतुलित करते हैं। इससे दोनों तरफ जो है द्रव्यमान भी क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। I hope ये समझ गए होंगे। आइए आगे हम लोग समझते हैं कि रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार, रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार अब हम लोग पढ़ लेते हैं कितने प्रकार के होते हैं। संयोजन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया, अपचयन और उपचयन, रेडॉक्स अभिक्रिया इसी में आ जाएगा। दोनों जब हो तो रेडॉक्स अभिक्रिया होता है। तो संयोजन किसको कहते हैं भैया? तो रस-, रासायनिक अभिक्रिया के प्रकार पढ़ रहे हैं। संयोजन अभिक्रिया, इस अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक मिलके एक उत्पाद का निर्माण करता है। इसमें अभिकारक की संख्या जो हो गया दो होगा, अभिकारक ये हो गया बेटा, ये क्या हो गया, अभिकारक हो गया, ये क्या हो गया, अभिकारक हो गया। और दो अभिकारक मिलके ये उत्पाद का, उत्पाद का, एक उत्पाद का निर्माण करता है, उसे को, उसी को क्या कहते हैं, संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। तो देखो इसमें दो अभिकारक है, एक उत्पाद है। दिक्कत हुआ सी और यहाँ पर ऑक्सीजन, CO2, carbon और ऑक्सीजन मिलाए, कार्बन क्या है, सॉलिड है, और ऑक्सीजन क्या है, गैस है, तो CO2 carbon dioxide बन गया, मतलब कोयला का दहन। एक उदाहरण से समझ गए। संयोजन अभिक्रिया किसको कहेंगे? इस अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक होते हैं और उत्पाद एक, एक उत्पाद का निर्माण करते हैं। ठीक है, इस अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक मिलकर एक उत्पाद का निर्माण करता है, उसी को क्या कहते हैं, संयोजन अभिक्रिया। आगे हम लोग समझते हैं वियोजन अभिक्रिया। वियोजन अभिक्रिया किसको कहते हैं? एक अभिकारक, उसमें मैंने क्या पढ़ा, सेम उसके अपोजिट चलो, उसमें क्या पढ़ा, दो अभिकारक मिलके एक उत्पाद का निर्माण करता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, संयोजन अभिक्रिया। वियोजन में क्या पढ़ेंगे, एक अभिकारक टूटकर, इसमें, इसमें क्या पढ़े थे, संयोजन में क्या पढ़े थे, दो अभिकारक मिलके एक उत्पाद का निर्माण करता है, उसे ही हम लोग संयोजन अभिक्रिया, अभिक्रिया कहते हैं। और वियोजन अभिक्रिया में एक अभिकारक, एक अभिकारक, इसमें एक अभिकारक और दो उत्पाद का निर्माण करता है, उसे ही हम लोग क्या कहेंगे, वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। एक अभिकारक टूटकर दो या दो से अधिक उत्पाद में बदल जाता है, उसे ही अभिक्रिया को, इसी अभिक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। जैसे कि यहाँ आप देखो सी ए सी ओ थ्री था और यहाँ पर अभि-, अभिक्रिया करने के बाद ये क्या हुआ, C A O plus C O two बना। ये सी ए ओ क्या बन गया, सॉलिड, और ये क्या हो गया, गैस। मतलब एक, एक अभिकारक, एक अभिकारक से दो उत्पाद का निर्माण हुआ, उसे क्या कहेंगे, वियोजन अभिक्रिया। ठीक है, वियोजन अभिक्रिया में आ जाता है ऊष्मीय वियोजन, विद्युत वियोजन और प्रकाशीय विरो-, वियोजन। वैसा अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा हो, ऊष्मा से अभिक्रिया कराया जाए उसको क्या कहेंगे, ऊष्मीय वियोजन। विद्युत से अभिक्रिया क्रिया कराया जाए वो विद्युत वियोजन, प्रकाश से अभिक्रिया कराया जाए प्रकाश वियोजन। तीनों को हम लोग समझ लेते हैं।
उष्मीय अभिक्रिया, अभिकारक का उष्मा मतलब गर्मी के द्वारा किया गया हो तो उष्मीय वियोजन कहलाएगा, ठीक है। उष्मीय वियोजन किसको कहेंगे? अभिकारक को, जो अभिकारक है, ये क्या है? अभिकारक है, ठीक है। अभिकारक को गर्म किया जाए और गर्म करने के बाद जो उत्पाद निर्माण होता है उसे ही हम लोग क्या कहेंगे? उष्मीय वियोजन कहेंगे। उसे अभिक्रिया क्या कहेंगे? उष्मीय वियोजन कहेंगे। अभिकारक को उष्मा द्वारा किया जाए वियोजन को उष्मीय वियोजन कहते हैं। तो यहाँ पे देखो उष्मा लगा दिया, आग लगा दिया, आग लगा के उत्पाद बना दिया। लेकिन इसमें याद रखना जो आप लोग को मैंने पढ़ाया इधर वियोजन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया में जो होगा क्या होगा बेटा, ध्यान देना, वियोजन अभिक्रिया में सिंगल रहेगा, वो कभी कारक सिंगल रहेगा और उत्पाद दो या दो से अधिक रहेगा, चाहे वो उष्मीय अभिकार उष्मीय अभिक्रिया हो या विद्युत वियोजन हो, कुछ भी हो, ठीक है। तीन मैंने बताया, उष्मीय, प्रकाशीय और विद्युत। तो विद्युत में क्या होगा, विद्युत द्वारा प्रवाहित होने के कारण होने वाला वियोजन को विद्युत वियोजन कहेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत? उदाहरण के लिए आप ये लिख सकते हैं। आगे हम लोग समझते हैं प्रकाशीय वियोजन। सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में, सूर्य की जब प्रकाश रहता है, लाइट आता है, सनलाइट, उस समय जो वियोजन होता है उसे ही हम लोग प्रकाशीय वियोजन कहते हैं, ठीक है। उदाहरण के लिए आप लोग ये चिपका दो, कोई दिक्कत? टू ए जी सी एल और यहाँ पे सूर्य का प्रकाश हुआ और अभी अभिक्रिया होके ये बना, ठीक है, कोई दिक्कत? अब यहाँ पे आप कहेंगे सर ये क्या बना, तो आप लोग को पूरा किताब हम पढ़ा रखे हैं, ठीक है। इससे पहले भी हम इन इन सब चीज़ों के बारे में बताया, तो ज़्यादातर ये नहीं पूछा जाता ये प्रकाशीय वियोजन किसको कहते हैं, ये पूछ देता है, ठीक है। ये एलिमेंट्स वगैरह का नाम जब तक नहीं याद कीजिएगा तब तक आप लोग से नहीं होता है। तो एलिमेंट्स का सबका नाम याद रखना चाहिए, कम से कम आप लोग को तीस एलिमेंट्स का नाम याद रखना है, उसके लिए भी मैंने ट्रिक बता रखा है। White and black and white photography में प्रकाशीय वियोजन का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे आप लोग ने क्या समझा, उसमें उष्मा अभिकारक में उष्मा द्वारा किया जाए तो वियोजन को उष्मीय वियोजन कहते हैं। विद्युत वियोजन, विद्युत द्वारा प्रभावित होने वाले वियोजन को विद्युत वियोजन कहते हैं। नेक्स्ट प्रकाश वियोजन, सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में होने वाले वियोजन को प्रकाशीय वियोजन कहते हैं। ओके, आगे हम लोग समझते हैं विस्थापन अभिक्रिया। विस्थापन अभिक्रिया, ठीक है, विस्थापन अभिक्रिया, इस अभिक्रिया में अधिक क्रियाशील तत्व क्रियाशील तत्व को अपने उसके यौगिक से विस्थापित कर देता है। जो अधिक क्रियाशील तत्व रहेगा वो जो है दो कम क्रियाशील तत्व को क्या करेगा, उनके यौगिक से विस्थापित कर देगा, मतलब हटा देगा। विस्थापित का मतलब क्या होता है, हटा देगा। जैसे यहाँ पे लोहा हो गया और यहाँ पे क्या है, कॉपर सल्फेट। जब इसमें अभिक्रिया हुआ तो देखो यहाँ से जो है ये जो है कॉपर को फेंक दिया उधर, क्योंकि ये अधिक अभिक्रियाशील था तो ये इसके साथ आ गया, ठीक है। यहाँ पे क्या बन गया, यहाँ पे देखो एफ ई आ गया, F E S O four लोहा सल्फेट बन गया और कॉपर को विस्थापित कर दिया, बाहर कर दिया, ठीक है। क्या याद रखना, इस अभिक्रिया में अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व को उसके यौगिक से विस्थापित कर देता है।
अब इसमें क्या होता है, द्विविस्थापन में समझ लेना, इसमें दो बार विस्थापित कर देता है। इसमें जो है द्विविस्थापन में क्या करता है, इस अभिक्रिया में दो बार विस्थापन होता है, इसलिए इसे द्विविस्थापन कहा जाता है। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे क्या हो गया, सोडियम सल्फेट है N A two S O four और वे, बेरियम क्लोराइड है, तो ये एक बार उसके साथ, एक बार उसके साथ हुआ है। जैसे कि यहाँ पे देखो B A C L two है ना, B A C L two है, तो यहाँ पे क्या हो गया, ये इसके साथ चला गया और ये इसके साथ चला गया, एन ए सोडियम इसके साथ चला आया इधर, हाँ सी एल के साथ, क्लोराइड क्लोरीन के साथ ना, चलो ये जो है इसके साथ चला गया। तो यहाँ पे देखो B A S O four हो गया बेरियम सल्फेट और यहाँ पे सोडियम क्लोराइड बन गया। आइए आगे हम लोग समझते हैं अपचयन और उपचयन। अपचयन में क्या होता है कि अपचयन अभिक्रिया उस अभिक्रिया को कहेंगे पदार्थ में ऑक्सीजन की वृद्धि होगा। इसमें क्या होगा, पदार्थ में ऑक्सीजन की वृद्धि होगा और हाइड्रोजन का क्या होगा, ह्रास होगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, सी प्लस ओ टू मतलब कार्बन प्लस ऑक्सीजन, तो क्या हो गया कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पे जो है ऑक्सीजन की संख्या जो है, ऑक्सीजन में क्या होगा, वृद्धि होगा और हाइड्रोजन में क्या होगा, ह्रास होगा। तो फिर यहाँ पे देखिए पदार्थ में हाइड्रोजन की वृद्धि, यहाँ पे क्या होगा, पदार्थ में हाइड्रोजन की वृद्धि होगा। अपचयन सेम उपचयन का उल्टा होता है, ध्यान दीजिएगा। अपचयन में क्या होगा, पदार्थ में ऑक्सीजन की वृद्धि होगा और अप सॉरी उपचयन में पदार्थ के में जो है ऑक्सीजन की वृद्धि और अपचयन में जो है आप लोग का अपचयन में क्या होगा, पदार्थ में हाइड्रोजन का वृद्धि होगा और ऑक्सीजन का ह्रास होगा। और जब दोनों हो तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है सी यू ओ और यहाँ पे है एच टू, तो यहाँ पे देखिए ये जो है उसके साथ चला गया। ठीक है, अब देखो ये जो है इसके साथ चला गया, लाइट का के लाइटें चला गया, चलो भाई हाँ इसमें दोनों हो रहा है ना। देखो ये जो है ये सिंगल आ गया यहाँ पे और ये जो है इसके साथ चला गया। ठीक, यहाँ पे क्या हो रहा, ऑक्सीजन का ह्रास हो रहा है और ऑक्सीजन का ह्रास हो रहा तो क्या हो जाएगा, अपचयन हो जाएगा, अपचयन। हाँ, जहां पे ऑक्सीजन की वृद्धि हो रहा वहां पे क्या हो जाएगा, उपचयन हो जाएगा। ओके, तो ये जब दोनों अभिक्रिया हो उसी को बोला जाता है रेडॉक्स अभिक्रिया। ओके, अब देखो हम लोग समझ लेते हैं संक्षारण। संक्षारण का मतलब हो गया किसी भी वस्तु पे जो है परत लग जाना, ठीक है, जंग लग जाना। अब यहाँ पे समझते हैं हम लोग, जब कोई धातु आर्द्रता आर्द्रता वायु, पानी, अम्ल आदि के संपर्क में आता है तब उस धातु पे जो है संक्षारण हो जाता है। जैसे कि उदाहरण की बात करते हैं, लोहा को छोड़ दीजिए बाहर में तो लोहा पे जंग लग जाएगा। चांदी को ज़्यादा दिन पहनिए बाहर ऑक्सीजन में रहेगा, हवा में रहेगा, तो उस पर क्या होगा, काला परत पड़ जाएगा। तांबे पर हरी परत पड़ जाता है। तो यही हो गया संक्षारण। जब कोई धातु का बाहर ऑक्सीजन में छोड़ दीजिए, वायुमंडल में छोड़ दीजिए, तो उस पर जो है परत बैठ जाता है, जंग लग जाता है, ठीक है। और यहाँ पे है विकृत गंधिता, ठीक है। विकृत गंधिता किसको कहते हैं? वसायुक्त तेलीय खाद्य सामग्री वायु के संपर्क में आने पर उपचयित हो जाता है, जिसके कारण स्वाद जो है, स्वाद और गंध में जो है क्या हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है। जब भी तेलीय पदार्थ होगा, जैसे कि झलिया वगैरह खाते हैं, वो सब चीज़ जो है तेलीय पदार्थ होता है, उसमें देखिएगा नाइट्रोजन गैस भरा रहता है। जो भी कुरकुरे वगैरह जो भी खाइएगा उसमें नाइट्रोजन गैस भरा होता है और उसका एक लिमिट समय होता है, उस लिमिट समय में अगर खा गए तो खा गए, नहीं तो ऑक्सी वो नाइट्रोजन अगर निकल गया, समझिए वो क्या हो जाता है, खराब हो जाता है। अब ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया हम लोग समझते हैं, ऊष्माक्षेपी और ऊष्माशोषी। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया किसको कहेंगे? जिन अभिक्रिया में उत्पादन के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी उत्सर्जन, ऊष्मा का उत्सर्जन होता है, उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। देखो ये क्या हो गया, अभिकारक हो गया, अभिकारक हो गया, और ये क्या हो गया, उत्पाद हो गया, उत्पाद हो गया। उत्पाद के साथ साथ क्या हो रहा है, ऊष्मा भी निकल रहा है, तो ऊष्मा भी निकल रहा है, तो इसी अभिक्रिया क्या कहेंगे, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहेंगे। और ऊष्मा शोषी अभिक्रिया, जिन अभिक्रिया में अभिकारक को तोड़ने के लिए ऊष्मा या प्रकाश या विद्युत की आवश्यकता होता है, तो ऐसे अभिक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, वियोजन अभिक्रिया भी कहते हैं। इसमें देखे थे आप। और इसमें इसको पहचानने का तरीका क्या है, सीधी सी बात समझिए, इसमें अभिकारक जो होगा एक होगा और उत्पाद जो होगा दो या दो से अधिक होगा। तो इसमें जो है ऊष्मा और प्रकाश और क्या कहते हैं, ऊष्मा प्रकाश विद्युत तीनों चीज की आवश्यकता होती है, तो उसको क्या कहेंगे, ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहते हैं। सेम उसी प्रकार जिस प्रकार से वियोजन अभिक्रिया आप लोग को बताए। ओके, आप लोग का ये अध्याय कंप्लीट हो जाता है। अगर video अच्छी लगी तो video को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना। बाकी मिलते हैं एक नए video को लेके, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।